सभी दोस्तों का वेलकम है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे हरी मिर्च का प्लांट कैसे आप उगा सकते हैं। तो दोस्तों हरी मिर्च को आपके घर में जो किचन में लाल मिर्च होती है उसमें से सीड लगाइए और छोटे छोटे प्लांट जब आपके तैयार हो जाएँ तो आप उनको ट्रांसप्लांट कर दीजिए दस इंच के गमले में तो आपको ऐसे ही हरी मिर्च मिलेंगी। देख सकते हैं, ये मेरे घर के सीड से उगाया हुआ प्लांट है तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी कुछ आपको केयर बता देते हैं दोस्तों। तो हरी मिर्च का जो प्लांट होता है, वो आप देख सकते हैं इसमें कितनी हरी मिर्च है। तो दोस्तों, हरी मिर्च के प्लांट को अगर आप ज़्यादा पानी देते हैं इसकी मिट्टी में तो दोस्तों इसकी मिर्च में जो तीखापन होता है वो ज़्यादा नहीं आपको मिल पाएगा। अगर आप चाहते हैं आपकी घर की उगाई हुई मिर्च बहुत ही ज़्यादा तीखी हो तो आप इनको पानी बहुत कम दीजिए। कम पानी का मतलब ये है कि दोस्तों आपका प्लांट मरना भी नहीं चाहिए। आप देख सकते हैं मेरे प्लांट के जो पत्ते हैं वो सारे देख सकते हैं कितने अच्छे से हैं। अगर ज़्यादा पानी की कमी हो जाएगी तो ये पत्ते जो है कि नीचे के लिए लटक जाएँगे। तो आपको वो स्टेज पे मत नहीं ले जाना अपने प्लांट को। तो आप देख सकते हैं इसकी मिट्टी। तो यहाँ देखिए हरी मिर्च टूट के भी गिर गई है। तो आपको यहाँ पे इतना पानी रखना है कि आप इसे हर दूसरे दिन पानी दें तो आपके जो घर की तीखी मिर्च है बहुत हो जाएँगी। तो अब मैं इनको तोड़ता हूँ। तो ये देखिए। तो दोस्तों इस पर से मैंने कई बार मैंने तोड़ रखी हैं हरी मिर्चें। और ये है जब भी हम खाना खाते हैं तो इस पे से तोड़ लेते हैं। तो दोस्तों प्लांट मेरे पे कई लगे थे हरी मिर्च के, तो मैंने हटा दिए थे। पर हरी मिर्च का दोस्तों आप एक बार प्लांट लगा लेते हैं तो ये दो साल से तीन साल तक रहता है। तो दोस्तों बस इसकी कटाई आपको करनी होती है जब सर्दियों का टाइम आता है। तो इसमें हरी मिर्च जो होती हैं वो तो हम ले लेते हैं और इसके पत्ते गिर जाते हैं। प्लांट ऐसा लगता है कि अब ये प्लांट बेकार हो गया है। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि अपने प्लांट को जो है कि हार्ड प्रूनिंग कर देनी है इसकी। और जैसे ही जब दोबारा से गर्मियों का टाइम आएगा तो इस पर नई ग्रोथ और फ्लावरिंग होएगी और फिर फ्रूटिंग होगी। तो ये देख सकते हैं, ये मेरे घर के ऑर्गेनिक है एकदम, इसमें कोई केमिकल यूज नहीं कर रखे हैं दोस्तों। इसमें मैं बर्मी कंपोस्ट का जो लिक्विड होता है मेरी और वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे मैं इनके लिए खाद तैयार करता हूँ। तो वो लिक्विड मैं इसे हर हफ्ते देता हूँ, तो उससे बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। आप देख सकते हैं जो ये छोटे-छोटे फ्लावर देख रखे हैं, यही हरी मिर्च बनते हैं। तो इसमें लगातार फ्रूटिंग चलती रहती है और हम इसमें से जो है फ्रूटिंग लेते भी रहते हैं।
तो आप देख सकते हैं इतनी हरी मिर्च हमारे खाने के लिए बहुत सही है। दोस्तों, हरी मिर्च खाना बहुत ज़रूरी होता है, इनसे आँखों की रोशनी भी तेज़ होती है, इसमें भरपूर आयरन हमको मिलता है। तो दोस्तों, मेरी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे अभी subscribe कर लीजिए। फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में।